एक बार हम लोग नया सिस्टम जो है जिस तरह से एक्जाम देना है मन में बहुत जन को डर लगता है क्योंकि कोई भी एक्जाम ऐसा दिये नहीं कि कम्प्यूटर पे लिखना है बट ये नॉर्मल कॉपी में लिखने से इजी है और हम अपने आप को जितरह भी जन बैठा है कम्प्यूटर में सबसे वर्ष्ट मानते हैं हम मान के चल रहे हैं तो हम ये दिखाएगा कि इफ आई कें गिफ इस एक्जाम दन इट्स इम्मेट्रियल हूँ वहर्ष्ट नॉलेज है जिन कम्प्यूटर टाइपिंग स्पीड जैसा भी है वह भी उनका एक सजेशन है कि आपका ऐसा टाइपिंग स्पीड होगा तो भी आप एक्जाम दे सकते हैं तो यह और इजी है ऐस कंपेर टू कॉपी में लिखना पिकास कॉपी में लिखते हैं सबका इंडाइटिंग अच्छा नहीं होता है अब कॉपी अगर चेक हो रहे हैं डाइटिंग नहीं समझ में आ रहा है मांक्स तो नहीं मिलेगा ना बट यहां तो इंडाइटिंग का मतलब ही नहीं है कानी का तम everybody will have same font size everything सबकुछ सेम है font size वगरे change करने का option भी नहीं है जो है सबका font size सेम ही रहेगा बस हाँ थोड़ा बहुत bold italics वैसा कर सकते हैं उसके हिलावा और कोई option ही नहीं है इसके किस तरह से exam देना है कैसे paper आएगा this is not mcq and this is applicable for all the levels maybe strategic maybe operational management सबके लिए यह same story है तो इसमें दूनों तरक यह tutorial actually सीमा website से ही लिया है कहीं घर से नहीं बनाया गया है सीमा website पे अगर कोई जन गया होगा properly search करते है तो उसको देखेगा क्या क्या चीज अपने काम का है सारा दुनिया बर का चीज तुमा नहीं देख सकते है न what is relevant for us that we should always look for और institute भी किया है कभी न कभी mail भी किया होगा बढ़ हम लोग क्या सोचते है सीमा से mail आया है बे काम का है पैसा वोसे मांग रहा होगा cancel, spam खतम हो गया लेकिन कभी कभी काम का चीज भी तो आ सकते है तो institute ये चीज सबको mail भी किया है कि जिसी कि आपको पता चले new system है क्या बढ़ आप में देखता नहीं है टेंशन लेता है दुनिया बर से सुन रहे हैं यह हम ऐसा सुने हैं कहां से सुने हैं जो है सामने हैं कोई सुनने होने का बात रही है मैं इसमें दोनों तरह का जो questions और objective और case study किस तरह से exam में आएगा पहले बात कर रहे हैं इसमें पहले ही लिखा हुए You may now complete the brief tutorial in preparation for your exam It is an opportunity for you to familiarize yourself with the some of the functionality you will encounter in the exam और actually यह जो tutorial है exam में 15 minutes सबको पहले दिया जाएगा exam जब अब चालू होएगा जैसे ही आप start करेंगे पहले यह tutorial ही चालू हो जाएगा यह offline चल रहे है वो online चलेगा tutorial तो कुछ-कुछ features है जो इसमें operate नहीं करेगा लेकिन जो ज़्यादा तर फीचर सारा है वो सब उस online tutorial में operate करेगा वो pearson's वाले लोग कई बनाया हुआ है और उसमें अपने आप यह सब कुछ माने mouse से होते रहेगा कि देखिए आप ऐसे करीगा तो यह आएगा ऐसे करीगा तो यह आएगा कोई भी चीज होता है तो tutorial वगर कैसे समझ में आएगा तो exam में operational मने CBA level का exam MCQ होते है एक student है जो दो बार exam दिया और दो नो बार दो मिनेट में उसका exam खतम हो गया दो मिनेट में exam क्यों खतम हो गया वहाँ आता है you want to end the exam अब दबा दिये end भूल के दबा दिये फिर आएगा be careful still you want to end exam फिर दबा दिये फिर आएगा भाई last बार भूल रहे है exam अभी खतम हो जाएगा आपको end करना है फिर आप दबा दिये तो उसमें उन लोग को क्या गलती है fees गया, fail हो गये because exam तो आपने दिया ही नहीं उसमें किसी को आप दोसी नहीं ठरा सकती है वो लोग तो तीन बर चार बर आपको precautions दे रहे है कि end कर रहे हैं end कर रहे हैं end कर रहे हैं अब उतना भी नहीं दिखेगा तो कौन क्या करेगा उसकी अंदर तो यहाँ पर भी जब exam अपने submit करेंगे end करेंगे चार बार विचारा पूछ रहे है four times they will ask वो भी नहीं दिख रहे हैं तो वहां क्या करना है फिर पागलियों के दे रहे हैं तो पैसा उससा सब बरबाद होएगा इस ध्यान देंगे कि तुटोरियल में क्या क्या चीज़ समझा रहे it is not mcqe exam it is objective type question otc objective type question के अंदर six to seven category of questions है which they will be asking और यह अलग-अलग levels के लिए अलग-अलग type में रहेगा मतलब operational level के लिए lowest level management level के लिए और higher level और strategic level के लिए topmost level मतलब strategic level के लिए question हम लोग जब करते हैं तो वो लोग बोलता है recommend हम लोग थिवरी लिखते हैं recommend strategic level के लिए बात कर रहा हूँ if they are asking recommend then we advise our comment कि भई हमको यहाँ पर debt से पैसा लेना है equity से लेना है क्या करना है question recommend भी रहेगा recommend में वो लोग उसके साथ इस तरह से बना कि देगा कि जो भी चीज आप लिखना चाहते हैं सब लिखा रहेगा to select one by one आपको इस तरह से selection करना होगा कि अगर मैं यह recommendation करना हूँ तो इसके साथ यह match करते हैं अगर मैं यह recommendation करना हूँ तो इसके साथ यह match करते हैं तो आज अगर हम लोग कुछ लिखते थे उसमें कुछ grammical mistake होता था कुछ गलत लिखते थे spelling mistake अब tension ही खतम सब तो लिखा हुगा है आपका feeling जो है वो अल्रेडी वहां पर उजागर है बस properly आपको सोचना है कि you have developed proper understanding of the syllabus or not और operational और management level में तो किस्टेड एक्जाइम कभी हुआ नहीं है किस्टेड एक्जाइम का मतलब क्या है हम लोग को यह organization में काम कर रहे है organization में काम करते वक्त जो board of directors है या CEO है पहले ही तो CEO नहीं बनेंगे उसके अंडर ही काम करेंगे तो अपने को CEO डिरेक्टर्स लोग meeting में बुलाया बुला कि हम लोग को यह project करना है यह करना है इसका proper analysis करिए हम लोग दो दिन घूम के आ रहे हैं दो दिन कहीं और जा के आ रहे हैं तो analysis तो आप ही करेंगे तो जो जो meeting में discussion होता है वो एक-एक meeting का एक-एक आपको notes दिया जाएगा और आप वो notes को तयार करेंगे job भी करेंगे तो यही करना है न अब हम लोग क्या होता है कोई भी exam हम सीमा छोड़ कर बात कर रहे है मालनो हम लोग को दिया consolidation बनाओ हम लोग भी तो gateway के इंदर exam दिये ही है consolidation बनाओ सब detail दे दिया consolidation बनाओ think कि in any organization are you going to do that क्या आपको बोलेगा एक question आज हम उनना solve कर यह होने बला है क्या कि question देगा आपको आप solve करेंगे कि सब कुछ आप युग करने है question थोड़ी ना board of director देगा कि solve कराना है exam थोड़ी ना चल रहा है तो this is not that exam जो सब जगह होते आया है और हम लोग करते आये पढ़ने के बाद भी कोई बुद्धी रहता नहीं है आत्मी काम करना जानता नहीं है तो organization को क्या help करेगा अब exam pure practical oriented है कि आपको exam देने के time पे ऐसा सूचना है जिस company का case study दिया हुआ है आप वहाँ काम कर रहे है अलग-अलग बार एक एक माने अलग-अलग slides में they will be giving information उस information के basis पे director आप से क्या चाहते है company का finance controller क्या चाहते है CFO क्या चाहते है वहाँ दिया रहेगा आपको वह उसको बताना है फिर आपने जब वो report दे दिया जब आपने बता दिया उसके basis पे फिर नया बोला आपके report के basis पे फिर से meeting हो रहा है फिर से discussion चल रहा है अब उसका और detailing करेंगे यानि कि पूरे case study के अंदर धिरे-धिरे करके वो लोग आपसे पूरा organization में क्या होना चाहिए सब पूछ लेगा और इस तरह का development, operational, management, strategic तीन बार होगा तीन बार अलग-अलग के study के exam देंगे बहुत ज़्यादा practical knowledge होगा as compared to काली course में text क्या है उसका implication क्या है उस चीज़ का knowledge बहुत ज़्यादा होगा जो कि हम लोग को obviously market में हमारा job portability या अपना खुद का business manage करने में बहुत help करेगा कौन सक course बढ़ी है, खराब है that is secondary matter but जो ये लोग अभी कर रहे है that is the best एक बास समझना, धिरे से सोच मान लो हम लोग दो घंटा क्लास कर लिए you think on your own, in your mind कि what should be there in a course which increase our job portability और जो मैंने बोला था कि institute, हम लोग का बहुत सरा advice मांगता है advice है, वो लोग एक तो implement कर रहे है मॉंबई में, मार्च मेहना में जो भी वहाँ रैंक लाया था 2014 में उनलों का फैलिसिटेशन सरेमनी हो रहे है कोलकाता में भी होगा जो जे 2014 में रैंक लाएगा हर metropolitan city में वहाँ उनका फैलिसिटेशन सरेमनी होगा सारे student जो सीमा के हैं वहाँ आएंगे, जो members लोग अविलेवल है वहाँ लोग आएंगे, learning partner आएंगे आपको सब के सामने अवाट दिया जाएगा मने मन में ऐसे सोचने का बात है कि अगर आपने कुछ जंडा गाड़ा है तो उसका recognition सब को चाहिए हमको भी क्या चाहिए कि अगर learning partner अगर बहुत सारे हैं तो अगर हम अच्छा कर रहे हैं तो मेरे को भी वह लोग प्रेस करें सब को इच्चा होता है आप अगर सीमा result अच्छा किये तो घर पे आपको parents अच्छा बोले भाई नॉर्मली प्रेस करें सब को मन में होता है और अगर खराब किये तो डंडा भी मारे यह भी जरूरी होता नहीं तो improvement कैसे होगा दोनों चीजी चाहिए सब कोई आदमी चाहता है कि जो वो काम किया उसको उसका recognition मिले लोग recognize करें तो since यह मेरे को लगता था हम जब वहां बूला तो मेरे साथ सब कोई बोले कि प्रकाश जी ठीक बोल रहे है this should be done other institutes are not doing this we will be doing this from 2015 हर जगर exact time पे नहीं होगा लेकिन पूरा साल में हर एक metropolitan city से जो लोग rank holders है जो सीमा students है उन लोग का एक get together होगा जरूर एक event जरूर होगा एक chair ground table है उस पे चार पाजन बैठा हुआ है अलग अलग team बना दिया कि साथ याथ team है जितने लोग है question पूछा how what the institute can do and what a learning partner can do for progression of the students progression मतलब अगर आप operational level में है आपको management level में जल सी जल आगे जाना चाहिए management level में है strategic level में आगे जाना चाहिए strategic level में है आपको सीमा complete करना चाहिए इसके लिए institute क्या help कर सकता है और learning partner क्या योगदान कर सकता है हम लोग discuss कर रहे है कि भाई इस learning partner को ये करना चाहिए institute अगर ये help करे तो ये फायदा होगा हर एक question हम लोग discuss करते है one by one what can be done for the development of the institute for the development of the learning partner for the development of the students everybody किसके लिए क्या किया जा सकते है मेरे ख्याल से को institute इंडिया में नहीं है जो ये सब बात कर रहे है को institute नहीं है तो that type corporate से क्या tie up किया जा है students जो clear करते हैं उनका job portability कैसे भड़े सब कुछ discuss होते है और सब से discuss करके फिर decide किया जाता है वहाँ एक आदमी लिखते रहता है साथ में जो भी बोल रहा हो टाइप हो रहा है फड़ा फड़ा और वो screen पे आते रहते है फड़ा फड़ा कि ये आ रहा है उसमें से जो जो point ठीक है उसको रख लिए बैलेंस छोड़ दिये अब सारा चीज तो इंडिया बाले डिसाइड नहीं कर सकता है दोस थिंग्स आर मेल दे टु यू के यू के डिसीजन लेगा इन 15 डेज वन मन्थ कि कौन कौन सी चीज में चेंज इस वहा जैसे हम लोग जितना learning partner अपना एक email बना लिया अपना एक WhatsApp कि सब learning partner एक दूसरा को help करेंगे विभॉस कोलकाता में अगर हम मैं हूँ तो हम दूसरा का कोई tuition नहीं खा रहे है या मान लोग को स्रिलंका में या पाकिस्तान में है तो हम उसका tuition नहीं ले रहे ना हो मेरा ले रहे इस नाट फाइटिंग इस बिसिकली helping each other learning partner जो जैसा जिसके पास जो है वो बेटर दूसरा को देगा तो उससे student का progression बढ़ेगा तो इस तरह का discussion high level पे होता है कि क्या कर सकते हैं और this type of meeting they will be having for learning partner now in a year three to four times हर quarter में performance क्या है क्या नहीं है क्या कर सकते हैं क्या problem हो रहे उसको discuss किया जाएगा और student को भी recognize करवाया जाएगा कि you are doing SEMA in new year you will be seeing second, third, fourth, january in every newspaper Bengali हो, Hindi हो, English हो, TV में आड हो सब जगह बोलग भी कॉस उनको समझ में आ गया हम बोल बोलके सूख जाते है huge type of all these print media everything for promoting SEMA कि what is SEMA तो जो भी मेरको ऐसे लगते है कि आने वले समय में course बहुत बढ़ी है अगर अच्छा से पढ़ाई किया जाए केवल पास होने के लिए नहीं बिगोश जो लोग already qualified है वो खली पास होके क्या करेगा उसको तो यह सोचना ही चीए कि भाई हम और बढ़िया से पढ़के exam देंगे ना कि केवल पास होने के लिए गौतम जी है यह आप सोचिए भाई क्यों अगर आप पास हो भी जाते मान लेजिए क्या फाइदा होता उससे क्या लाब हो तो level तो increase नहीं हो ना अब तो C.O. already है फिर क्या लाब होगा इसने ध्यान देजिए कि अपने को रेगुलरली पढ़ना है एक डिड़ घंट तो अच्छा होएगा पहले एक बर माई यह दोनों हम लोग एक के स्टड़ी है आदा आदा घंटा लएगा कैसे exams होगा उसको समझ लेते फिर हम लोग एक बात कर लेंगे कि अपने exam class में कैसे पढ़ने वाले what will be our way of teaching अलग अलग subject कैसे complete करने वाले और किस batch कमाने operational management level का class कौन सा कौन सा दिन अपने रखेंगे आज का कहानी यही हो रहे है फिर next day से जो जिस level का है उस level में उसका माने syllabus वगरे क्या है वो बात करेंगे हम पहले objective question में चला रहे है objective test tutorial this tutorial is designed to assist with navigation through SEMA's objective test मतलब कोई भी चीज अगर गाडी में भी आजकल navigation panel होता है अपने उसके थूँ माने जैसे mobile वगर है सब चीज तो यह navigation समझा रहे है कि आपको पूरा का पूरा पीपर में जब exam चालू होगा तो आपको कहां कहां क्या क्या चीज दिया रहेगा जिसके उपर click करने से क्या करने से कैसा question होगा वो समझा रहे है यहां पर लिखा होगा है कि objective type question 90 minutes का exam होगा 60 questions रहेंगे सभी questions का equal weightage है अब exam में कोई भी question का marks नहीं दिया रहेगा कि यह दो number का है कि देड का है कि एक का है कि धाई का है इन वो होल exam paper you don't know what is the marks of this question they are just saying that it is equally marked सब question का बराबर marks तो जब आप exam देंगे result में marks नहीं आएगा के वल pass fail आएगा बस हो गया pass fail that's all सुरू का एक साल के लिए दो चीज और लिखा रहेगा nearly pass यह nearly pass का मतलब क्या हुआ nearly pass मतलब आपका result तो उस समय आपको मिल गया लेकिन आप pass हुए कि नहीं अभी आपको नहीं बताया है वो लोग उसको analyze करेगा team because आप pass के कगार पर खड़े हैं हो सकते हैं आपको pass करना चाहिए तो आपको mail में result मिलेगा एक दो दिन बाद उसमें लिखा रहे गए इतनी दिर बाद आपको mail आएगा कि whether you have passed or not यानि कि it may be possible that if you have not scored good marks but still you may be passed because of all the areas because question तो पूरा सलिबस से रहेगा कोई भी जगह से ऐसा नहीं चोड़ेगा तो उस case में ऐसा वो लोग को लग रहे कि कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि student को pass होना चाहिए लेकिन जो software बनाया गया है उसमें हो सकता है fail आजाए तो उस case में software को instruction दिया गया है उसको तुरं-तुरंट student को नहीं बोल के fail उसको nearly pass बोल कर एक बर छोड़ देंगे and then he will be communicated he or see through email कि वो actually pass हुआ कि में ऐसा ज्यादा बर नहीं आने वाले लेकिन कभी-कभी ऐसा होगा तो डरना नहीं है कि when you give the exam you will get nearly pass nearly pass may be converted into full pass और may be converted into a fail ठीक है और since एक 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 एक्जाम का फीज 11.12.000 रुपिय है हम केवल एक एक एक्जाम पर ले रहे जो पास हो गया आप तो उसके साथ ही रहेंगे दम है आपको अच्छे से पढ़ाई किये थी फिर्स जनवरी को दीजिए मैं यह नहीं बोलना फिर्स जनवरी को देना है मेरा बात समझना है I mean to say कि if you have not cleared one paper is left you are ready to give your exam on any day that is very important aspect to save your time समय का कीमत है पैसा का कीमत बाद में आता है कि हम अगर नहीं पास हुए हमको पूरा छह मैना वेट करना पड़ता है अब मेरे को एक दिन भी वेट नहीं करना है आप नेक्स दिन फिर दीजिए ना exam यह सबसे important बात है इस course का कि आपके ऊपर है कि आप कितना दिन में course complete करोगे कोई time frame अब नहीं है आपका दम है आप 6 मेना में करिये ना कौन मना कर रहे है बट इतना course है कि वो 6 मेना में impossible है कि वो operational से strategy तक कर लेगा कोई जादू नहीं चल रहे है it has to be properly planned लेकिन exam का कोई date नहीं है ठीक है यह जो objective test exam है यह साल में round the year 365 days होते रहेगा आपको जब देना है आप दीजी practically बात किया मानलो मेरे को exam देना है F1 का exam देना है F2 का exam देना है तो हम website पे गया हमको जहां से exam देना है वहाँ पर मैंने पता लगाया कौन-कौन से Pearson Center से जो मेरे सबसे बगल में है मैंने उस पे click किया click करने के बाद आएगा कि वहाँ पर availability कब-कब availability कोई कल का ही नहीं रहेगा because Pearson Centers में exam सीमा के अलावा और भी दूसरा-दूसरा चीज़ का होता है they conduct different types of exams ठीक है तो इसने खाली सीमा के लिए तो खोल के नहीं रखा नहीं तो उसका viability नहीं है the centers are operating for other exams also तो आपको according to availability exam मिलेगा जिसका generally हम लोग मानते हैं तीन से चार दिन बाद आपको मिल जाएगा आज आप बुक करेंगे after three to four days you can give the exam depending upon availability आप अपना बुक करेंगे fees pay करेंगे आपको exam देने मिलेगा उसमें clause मैंने नहीं देखा अभी उसमें अगर clause वगर होगा कि आप नहीं देना चाहते हैं इनफॉर्म करना चाहते हैं जैसा नहीं होना चाहिए आपने बुक कर कितना 24 hours पहले चेंज कर सकते हैं वो भी option है भाई कि 24 hours पहले you can communicate that you don't want to give the exam जो आपने चार दिन पहले बुक किया था तो आप वो भी कर सकते हैं लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि जब exam अपने उपर है जब मेरे को जोर से विस्वास है मन में अब तो हम पास हो गाई चाहिए कुछ भी हो जाए कोई पेपर आजाए ब्रह्मा जी आजाए तो भी हम पास होगा then you book for exam then you book for exam लेकिन वो ब्रह्मा जी दो साल बाद आएंगे हम ऐसा नहीं करने वाले यहां मेरा अपना प्लानिंग रहेगा कि इतना दिन में clear घरना नहीं तो क्या होगा इसका एक drawback भी है पहले exam था तो दिना पड़ता था अब है नहीं बाद में बाद में बाद में वो बाद ही बाद होते जाएगा फिर सीमा बनेंगे बुड़्डा होने के बाद इसके वो मेरा strategy नहीं रहेगा I will be going with a strategic frame के हम लोग इस समय exam देंगे and I will prepare the course in that way only whether you are coming or not it's purely immaterial class चलते रहेगी उस दिन वो खतम हो गया एक window रहेगा कि भाई सब कोई पास दिन में exam दे लेना हम पाचवा दिन के बाद छेटा दिन next paper चालू that way the procedure will carry on it's upon you you have to go with me otherwise आप खाले वाले आस्ते आस्ते करिए आपकी मर्जी है हमारा क्या system होगा हम बता देगा पहले इसमें चलते हैं तो यहाँ पहला slide में खाली यह exam में नहीं खुलेगा exam में tutorial में यह नहीं रहेगा यह खाली हम लोग के लिए बता रहे है कि आपको objective type question का जो exam होगा 90 minutes होगा 60 questions रहेंगे हर question का equal marking है कोई marks वगर नहीं दिया रहेगा आपको वो question one by one solve करने है अब है यहाँ लिख रहे कि जब exam चालू होगा यहाँ पर timing स्टार्ट हो जाएगा 60 minutes है तो 60 minutes में से हम बखबख करते करते हैं 7 minutes खा चुक है already 2nd से 7 वो चल रहे है ठीक है और पूरे exam कितना pages है लिख रहे है 2nd page में हम लोग आएँ out of 17 pages कि आपको ध्यान ले अब चाहते हैं कि आपको time नहीं देखना आपका माता कराब होते है तो आप इस पे click करेंगे time गायब हो गया वैसे वो चालू रहना चाहिए that is advisable since already घाडी टुक टुक बीत रहे तो दिखते रहना चाहिए मात ध्यान मत दीजे लेकिन फिर भी ये कभी-कभी ध्यान देते रहना चाहिए क्या हो रहे आपको फिर से time चाहिए फिर से click करेंगे फिर आगया घड़ी running ठीक है since जिस समय 60 seconds बितेगा 60 minutes पेपर अपने हाप ही बंद हो जाएगा आप वो नहीं है sir रुख जाए दो लाइन और लिखना है आप गया it's all over one 60 minutes over यह अपने हाप पेपर ही बंद हो जाएगा आप और कुछ नहीं कर सकते हैं तो इसके अंदर उपर में बोल रहे है कि दो जगए आपको एक तो time चल रहे 60 minutes में कितना minute बाकी है और दूसरा total pages कितना उस पर से कौन सा number page पे आप है आप कभी भी कोई भी level पर previous दबाएंगे previous page में आ जाएंगे next दबाएंगे और आगे page में चले जाएंगे आगे बढ़ते हैं अब इक्या दिख रहे है मैंने तो next दबाया तो फिर भी नहीं आ रहे है वो बुल रहे है कि आपने ये पूरा page पढ़ा नहीं है बुल आपके window में पूरा आया नहीं है तो बुलता है पहले पूरा पढ़िये तब आगे जाएंगे आगे जाने नहीं देंगे आपको मने इस somebody has not read because window computer का जो है उस पर पूरा नहीं है तो बाई-चांस आदमी नहीं पढ़ा question और answer दे लिया गलत हो जाएगा ना तो बता रहे है कि पहले पूरा पढ़िये हम next है कितना बार बढ़िये आगे नहीं जाने देगा वो बुल रहे है पहले आप नीचे तक आईए नीचे जाते हैं भाई दिखाओ क्या है यह लिजी यह नीचे दिखा रहे है कि scroll bar है उसको नीचे तक जब टालेंगे तब पूरा चीज देखेगा तब next में जाने मिलेगा यानि कि student यह नहीं बूल सकता हम तो पढ़ना ही बूल गया आगे गये कैसे पढ़ना बूले हैं कैसे वो पढ़ा के यह आपको आगे ले जाएगा फिर कि पहला टाइप का माने objective question में यह पहला category है जैसा कि जो लोग CBA वाले दिये हुए है यह वो category है क्या लिख रहे है multiple choice question single answer multiple choice question with a single answer appears like this on your screen आपकी screen में ऐसे appear करेगा which of the following number is the answer to the sum below बोलता 4 plus 4 क्या होता है एक्जाम में नहीं पूछ रहे है यह ऐसे tutorial बनाया हुए तो 4 plus 4 क्या होता है मैं मान लिजे 2 click किया ठीक है मान लिजे मैंने 2 click किया मिले को लगा नहीं 2 right नहीं है हम इसको click करके हटा दिये मैंने 4 click किया अब इसमें मान लो मैं 2 भी click करना चाहरा हूँ सारा click करना चाहरा हूँ सारा click करने से select सारा होगा नहीं Because since only selection of one है, अब सारा select करी नहीं सकते हैं You have to select one, यानि कि कोई बुर्बग भी होगा तो उस रॉंग कैसे करेगा बस रॉंग तब ही होगा कि उसने twice ही गलत किया That is one type of question in MCQ, सबके लिए बात हो रहा, operational management strategy सबके लिए one type of question हो गया, MCQ और अगर MCQ होता तो फिर सारा यह रहा तो फिर बोलना ही क्या था MCQ is a type of category in objective type question दूसरा है, दूसरा बोल रहा है multiple response question Multiple response question में some questions require more than one response मतलब इस तरह का question में answer एक के अलावा दो तीन है केवल एक single answer नहीं है, two three answers हो दिया रहे Here is an example, which of the following number is greater than answer to the sum below यहाँ दिया 4 plus 4 equals to 8 होता है तो बोलता है नीचे कौन कौन सा 8 से जाद है जितना भी 8 से जाद है वो सब answer है तो यहाँ पर जब आपने select करेंगे 6 फिर उसके पर select किये 8 तो 6 और 8 दोनों एक साथ select हो रहे है पीछे बाला में दोनों select हो रहा नहीं था Because only one था ना यहाँ पर सिंजोतीन answer हो सकते है जो जो हो सकते है वो सब select हो रहे है आप अगर सारे को select कर देंगे सब select हो जाएगा यानि कि you want to say that all are greater than you have reached the maximum number of selections बोलो आपने जोसमें सारा select कर दिया और आगे होगा नहीं बोलने का ज़रूरत था नहीं और ही नहीं select कहां से करें तो यह सब चीज भी आते रहेगा कि maximum मतलब आपने सारा ही select कर लिया है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है माननों माता हुथा खराब है हम कोई क्लिक नहीं करना चाहरा था वो भी हो गया तो याद दिला रहा है देख मुनना सब क्लिक हो गया देख रहे ना भाई गलती तो मत कर दो इस इस इजियर दैन जो अर्लियर एक्जाम दे रहे थे पहला बात यही है ठीक है फिर आगे बढ़े ठीक है जा रहा वो बूल रहा है सारा है सलेक और नीचे जाना है स्वरी स्कूल करना है ठीक है इस्कूल हो गया आगे यह तीसरा काटेगरी है ड्रॉप डाउन कोश्चन ड्रॉप डाउन कोश्चन में नंबर इस दी आंसर टूदी संब बिलो मतलब उन सब में तो आप्सन दिया हुआ था ना यहां पर बोल रहा है यह ड्रॉप डाउन के अंदर आपका कोई एक आंसर है ड्रॉप डाउन वाला कोट क्लिक के सेलेक्ट करने के लिए वह आंसर बदा रहे है दो चार छह आठ जो एट है अगर उसको क्लिक करेंगे हो गया ड्रॉप डाउन कोश्चन ड्रॉप डाउन कोश्चन का मतलब हुआ यू हेव नौ मने एक्श्वली मल्टिपल च्वाइस वाला टाइप हो गया खाली वहां पर छपा हुआ था यहां ड्रॉप डाउन करेंगे तब आएगा ठीक है फिर है यह चौथा के टेगरी है ड्राइग एंड्रॉप कुश्चन बोल रहा है प्लेस दा नंबर बिलो इन न्युमिरिकल ओर इस्टार्टिंग विफ लोईस्ट ऑं दे लेफ्ट हैंड साइड मतलब लोईस्ट हाइस्ट हाइस्ट ऐसे जाना है तो इन सब में सबसे लोई लोईस्ट कौन से है पंद्र पंद्र को उठा के यहां लगा दिया है फिर नेक्स्ट लोईस्ट 26 यहां लगा दिया है फिर मालनीजी जान मुझे गल्ती करना है यह लगा दिया है फिर यह लगा दिया है फिर यह लगा दिया है मालनीजी आपको लगाने के बार लगा नहीं यह तो ठीक नहीं है, कहाँ चेंज करना है, इसको इधर लाना है, इधर ले आए, यह पचास नीची आ गया, फिर इसको उठा की उपर लगा दिये, ड्राइग एंड्रॉप, आपको लगते हैं, सभी गरबढ़ है, सब फिर यहां ले आईए, सब यहां ले आए, ठीक है, जो मर्जी है, खेलना है, नंबर खेलना है, मज़ा है, ठीक है, कुछ है नहीं, अब बुल रहे है, चौथा, वो चार केटेगरी हुए, पाँच वा, गैप फिल कोश्चन, गैप फिल कोश्चन आपको पूचा गया है, कि इन दोनों का समेशन क्या होगा, फिलिंग द ब्लैंक, तो समेशन क्या होगा, अब आपको लिखना ही है यहां पर, समेशन क्या होगा, you have to write, तो जब आप राइट करेंगे, आपको करेंसी लिखने का ज़रूरत नहीं है, करेंसी अल्रेडी प्रिंटेड है, डॉलर, डॉलर, पाउंड, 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 you don't have to print the currency, you just have to write the numericals, जोड के जो आएगा, वो लिख दीजे, लिखा होगा है, तो टू डेसिमल प्लेसे तक आपको लेखना है, ठीक है, फिर यह प्रिंटिजिक लेवल में सब ऐसा ही रहेगा, उन लोग को ऐसा बच्चा नहीं खिलाने बाल है, विखो सारा जित्योरी लिखना चाहते थे अब दो पन्ना, वो सब ऐसे ड्रॉप डाउं में डाल देगा, इधर का डॉप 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 उनका किसी को नहीं मालूम हम लोग, तो मार्क्स तो मिलेगा ही नहीं, कितना नंबर है यह हो गई नहीं, वो एक बोलने का मपलब है, और क्या है कि सिंस इस तरह नंबर खेला खेली है न, आदमी बेवकुप से बेवकुप भी बेठेगा न, स्ट्रेटिजिक लेवल में भी सौ में 20-25 तो लेए आएगा, तो अगर 40 नंबर रखते है एक्जाम में पास होने के लिए, सब पास ही होता है, ऐसे ही बोलते है, डिग्री फ्री में दे रहे हैं, अगर वो ज़्यादा मार्किंग नहीं होगा, तो फिर डिफरेंसियेशन नहीं होगा, कि कौन बढ़ी है, क बिग्वाज एक बात में तो नहीं बूला जा सकता है, उससे यह थोड़ी ना पूछेगा, यहाँ पैस्त लगेगा, कि यह लएगा, फ्रीका चल रहे है, क्या, उतना नहीं है, बिग्वाज नहीं है, लेकिन ब्रेन भाउत लगाना है, और पूरा कोर्स का ब्रेन लगाना ह हम लोग क्या लगता है, कोई टॉपिक खड़ावन ही पड़ते हैं, यार मन नहीं लग रहे है, अब नहीं चलेगा, यहाँ तो इस टेम बोला था कि जो लोग जो भी थे, उतना तक तो ज़्यादा से ज़्यादा पड़ के कर लो, नहीं सुदरा तो क्या करेंगे, आपने अ 2016, ठीक है, इसलिए 2015 is a good year to pass, because 2016 से नियरली पास नहीं आएगा, पास फेल, that's all, no nearly, for first one year they are going with nearly pass, so that they can communicate, think in that way, कि even though this is a new pattern, but हम लोग जितना भी जन बैठे हैं, चाहे कोई भी लेवल में 2015 में सीमा बन सकते हैं, अगर मन में जोस हो तो, easily एक दम, ठीक है, तो यहाँ लिख र 100 होता है, ठीक है, सब को पता है, enter the result of the following calculation and then choose if it is higher or lower than calculation 1, मतलब यह 9 into 13 जो आएगा, वो 100 से higher है, क्या, अगर higher यह lower है, तो बुलता है, इस drop down में जाही है, higher or lower दोट है, उसमें से कोई एक select कर लीजिए, वहाँ गया higher, ठीक है, फिर दूसरा, and then, ऐसे, यह mathematics नहीं चाहे है, कि इस तरह से हम बर्ती करके drop down वाला देंगे, यह चेटा category हो कि सात्मा category, last, last category क्या है, बुलता है, बिलो is an example of a sort question, click on the map below to indicate the location of Australia, हम लोग को भारत का map देकर यह नहीं पुछने वाल है, बैंगलोर कहां पर है, this is not the question, they are just asking कि this is also a category, हम लोगो थोड़ी में वर्ल्ड मैप में कहां साउथ अपरिगाज नहीं यह सब थोड़ी नहीं दिखना है, they are just asking कि इस टाइप का भी question बन सकते है, लेकिन इस टाइप का question जेनली operational level में ही रहेगा, management strategy में वो सब हो सकते है, कुछ थोड़ा figure charts वगर है उसके basis पे, तो इसमें क्या होगा, मानलो मैं बोलूगा, इस टेलिये यहाँ है, आगे यहाँ, लेकिन हमको लगता है मानलो यहाँ नहीं है, घलत हो गये तो, फिर click करिया, और यह click किये, मानलो मैंने यहाँ click किया, मेरको लगता है यहाँ होगा, मेरको लगता है यहाँ खर लिए कुछ है निए इसके अंदर आगे यानि कि इस 7 categories of multiple choice you can say objective type question which I should say objective type question will be applicable for all the three levels कौन सा कौन सा paper के लिए operational level में F1 P1 E1 management level में 222 और static level में 333 and these 333 nine papers exam can be given on any day when you feel you are confident there is no time frame आपकी जब मर्जी आप एक्जाम में बैठ जाईए 365 दिन जब जहां से इक्जाम देना आपको बगल में नहीं देना जाके देना वहां से दीजे कोई बात नहीं बुक यूर सीट गिफ्द एक्जाम अगर आपको लग रहे हमको कल एक्जाम देना हम तो मर जाएगा दे भाई कोई बात नहीं है थोड़ा दूर जाना हो का पियरसन सेंटर जहां पर कल के लिए सीट अवेले महां चली जाए क्या है लेकिन एक्जाम मेरे हिसाब से बुक त इस अपॉन यू लेकिन जब एक्जाम देनी जाएंगे दुगी वला बात नहीं होना चाहिए हम फेल भी हो सकते हैं नहीं करने हैं वो तो अब कर रहे थे अब नहीं करने हैं फुली कॉन्फिदेंट होकर हम एक्जाम में घुसेंगे पास होकर निकलेंगे ठीक है यहां लि और आईडी प्रूफ आईडी प्रूफ तो बोलो जमा ले लेता हैं अंदर में आप अपना क्याकुलेटर लेकिए जा सकते हैं उसके इलावा कुछ नहीं कोई पेज, पैन, पैंसिल, नथिंग ठीक है क्याकुलेटर यहां पर दिया, उपर क्याकुलेटर है, हर पेज में था, मैंने अभी तक बोला नहीं था, जहां आया, वहीं पर मैं खोल रहा हूँ, हर पेज में उपर क्याकुलेटर यहां पर है, आप क्याकुलेटर को क्लिक करेंगे calculator click किये तो calculator में दो तरह का calculator है scientific है अगर आपको scientific वाला में sin, cos, theta सब लिखाओ है कोई काम का नहीं अपने लिए अगर हमको लगता है इतना button ऊफ क्या हो जाएगा तो I can change the mode, mode उपर है ये mode, mode को मैंने click किया click करने से standard, standard calculator आगे, normal वाला all the both the two calculators are there, whichever calculator you want to use again you can change the mode, दूसरा calculator आजाएगा, ठीक है अगर आपको लगता है कि पहला साल 2015 में हम लोग तो सीमा बनी जाएगे अगर आप मेरी बात सुनेंगे, कोई tension नहीं है, तो अगर हम लोग 2015 में सीमा बन रहे हैं आपको नहीं उसकरने हैं आप घर से लिए जा सकते हैं अपना calculator, कोई बात नहीं है, फर्स्ट यर है, ठीक है अब ये समल लेजी calculator को बीच में आ गया हमको हर समय खूला रखना है, ठीक है, बोला ऊपर में, ऊपर यहां जाएंगे डैग नहीं है, इसमें हो रहा नहीं है, वो सकता है, सिंस हम यह, बंद हम कर सकते हैं, हमारा यह दिखाने का मतलब था, सिंस मेरा यह जो laptop है, इसमें हम सिंस यह बोर से connect करके रहा है, I have not included any program, केवल वो चलाता है, जो कि खली इस computer में, माने यहां इसको support करें, कोई भी और चेट डालने से, यहां class में problem होता है, तो उस अप घर पे जाएंगे, इनका website पे जाएंगे, इस calculator में यहां जाएंगे, तो अपने आप plus sign बन जाएगा, प्लस sign बनने के बाद आप इसको, करसर को ऐसे साथ में ड्रैक करेंगे न, वो इधर चला जाए है calculator, दूसरा, दूसरा क्या है, मान लो calculator को आपको इतना बड़ा नहीं चीए, छोटा करना है, you want other things to see, हमको चोच calculator थोड़ा चोटा चीए, तो हम यहां पर गए, यहां पर यहां दिखारा नहीं है, मेरा प्रोग्राम में, यह नीचे यहां, यहां पर ऐसे arrow दिया होगा, तो arrow को आगे टानेंगे न, calculator छूटा हो जाएगा, shrink हो जाएगा, आपको और बड़ा करना, और टान दीजिए, यानि कि these are the possibilities you can do, कि calculator को एक तरफ ले जाना है, हर समय आपको चाहिए, छूटा करना है, बड़ा करना है, that you can do, those possibilities are there, ठीक है, वैसे always आदमी को habit क्या करना चाहिए, escape भी नहीं हो रहा है न मेरा भाई, एक cross आता है, कहां गया है, next, ठीक है चलते हैं एक बढ़ छोड़ो, actually इसमें हो रहा है, आपका घर पर जो भी प्रॉपर कम्प्यूटर वेगा उसमें हुएगा, कोई ऐसा कोई हाई-फाइ प्रोग्राम नहीं चेह, लेकिन मैंने कुछ डाल के नहीं रखा इसमें, जैसे कि मेरे को बोर्ड चलाने में कभी असुइदा ना हो, ठीक है, सब डिलिट किया हुआ, पुरा कम्प्यूटर में, अब यहां पर है टेबल सर फॉर्मूलेस, टेबल सर फॉर्मूलेस अभी भी पीछे रहता ही था, पेपर में, यहां पर टेबल सर फॉर्मूलेस कहा है, एकदम नीचे यहां, नीचे, लेफ्ट में, tables and formulas click here table and formulas आ गया यह table and formulas यहाँ देखो यहाँ देखो इसमें दिखा रहा है आया है अब इसको हम कहीं इधर उदर हिला सकते है I can dance ठीक है हमको बाहर निकालना है कैसे कुछ भी कर सकते है इसको भी छोटा भी कर सकते है यहाँ दिख रहा है मैं चोटा कर रहा हूँ चोटा हो गया और चोटा हो गया चोटा बड़ा जैसे size आपको करना है आपको जो convenient लगे that you can do ठीक है उसमें वो cross दिखा रहा है नहीं थे हैं cross दिखा रहा है खतम हो गया tables and formulas ठीक है फिर है next अब यहाँ पर क्या है ध्यान देंगे एक scratch pad लिखा हो है scratch pad का मतलब है जब आप click करेंगे एक word file खुल गया ठीक है इसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं आपको कोई चीज लगता है जो कि बाद में आपको जरूरत पड़ेगा anything short notes rough page this is a rough page इसमें जो भी लिखेंगे मिटेगा नहीं जब तक आप उसको delete नहीं करेंगे I am writing anything कुछ भी लिख दिया हम ठीक है अब हम इसके साथ जो play round करना है cut copy paste hand tan कुछ भी कर सकते हैं लेकिन इसको copy करके यहाँ नहीं ला सकते हैं you cannot बस यहीं पर इसी scratch pad के अंदर ही dance कर सकते हैं बाहर नहीं निकलेगा बाहर कुछ भी लिखना है और आपको लिखना होगा कि यह वाला यहां से बाहर नहीं आएगा scratch pad is general working यह generally काम कब आएगा यह तो कुछ हम लोग को working करना है और यह case study में कुछ-कुछ points हमको मन में आ रहा है पढ़ते वक्त तो पढ़ते वक्त पॉइंट हम बाद में भूल जाएगा हम एक बार यहां लिख लिया फिर हम इस scratch pad को वापिस एक लिक करेंगे न वो लिखा वा रहेगा मेरा मिटे का नहीं तो scratch pad is a rough paper you are given इसमें पूरा page ही page है जितना आपको लिके नहीं लिखते जाएगे उतना समय नहीं रहेगा ठीक है एक scratch pad exam में physically भी वो लोग देगा scratch pad physically बोलने का मातलब page नहीं रहेगा slate रहेगा जैसे बच्पन में slate रहता था उसके ओपर आप लिखिये मिटाईए जो भी करिए तो आपको इस scratch pad से गर काम नहीं करना है उससे भी कर सकते हैं but I will advise we will be using this scratch pad because क्या है simple example दे रहे मानलो इन्होंने exam दिया ये question का पुराना system में ये question का answer दिया दो पेज लिखा इसको लगा वो ठीक नहीं है इसने वो काट दिया cross कर दिया इसे cross करने के बाद इसने next page में next page में एक answer फिर से लिखा वो ही answer लेगिन जो इन्होंने पहले cross किया था वो सही था और जो इन्होंने बाद में लिखा वो wrong था institute बोल रहे हम लोग institute बोल रहे मतला हम नहीं institute बोल रहे कि examiner ने देखा इनका जो cross किया हुआ वो सही है और जो बाद में इन्होंने जो लिखा है वो wrong institute ने cross किया हुआ को टिक लगा के marks दिया और जो इन्होंने लिखा था उसको cancel कर दिया, इनको marks फिर भी मिला यानि कि फिर भी फेल हो जाएं तो क्या बोले समझना बात कि that help is there with the institute, और this is not there in SEMA this is there in all the professional exams हम भी CA का copy चेक करता हो और SEMA का copy कहीं भी चेक नहीं होता है, खाली UK सारा copy वहीं जाता है वह पूरा, सारा copy, जितना world से सारा UK में ही चेक होता है अब उनका बोलना है कि UK का जो लोग है, उनका English आप से 100 गुना खराब है उनका इस challenge, वो लोग को बोलना जल्दी जल्दी आता है, that doesn't mean that grammical mistake हम लोग से कम है, spelling mistake हम लोग से कम मैंसा नहीं है, ज्यादा है तो spelling mistake और grammical mistakes पे marks कटता ही नहीं है deduction है ही नहीं अगर हम लोग इंडिया से डरेंगे इस बात पे कि grammical या spelling mistake पे marks कटेगा no deduction, यह नहीं कि कुछ बूल रहे हैं और कुछ समझ में और नहीं होना चाहिए but actually for grammical in spelling mistake marks deduction ही नहीं institute का instruction आप spelling गलती करिये, कोई बात नहीं है, कोई भड़क नहीं पढ़ता है तो अगर हम लोग इंडिया से एक्जाम दे रहे है कोई भड़क नहीं पढ़ता है, ठीक है दूसरा, क्या कोई बिजन copy लिखेगा, यह इंडिया से आया, पता चलिया की नहीं उस पर student का ID number यह सब कुछ नहीं रहेगा, लेकिन पता चल सकता है की नहीं इंडिया बाला का feeling इंडिया बाला रहेगा की नहीं मेरा भारत मान माला feeling रहेगा अगर थोड़ा सा भी बुद्धिमान आदमी होगा, उसको इंडिया के बारे मालूम होगा copy पढ़ के समझ में आ जाएगा, कि इंडिया स्टुडेंट का है तो अगर वो racism होता है, होता नहीं होगा, कोई भी examiner ऐसा नहीं है नॉर्मली किसी, तो racism कुछ नहीं होता है, जो जैसा लिखी का वैसा number मिलते है किसी कभी साथ ऐसा नहीं होता है, कि भाई, हमको 70 मिलना चाहिए था 35 मिला यह सब आपको भी काम का मतलब है, आपके मन में कुछ है, वैसा नहीं है they are full pure, every aspect से they are very pure for progression of the student लेकिन अब क्या है, आप तो कोई काटपीट है नहीं, तो अब फाइदा क्या है, माल लीजिए आपने ये वला scratch pad जो है न यहाँ पर, उसमें कोई rough working किया, ठीक है आपका time वहाँ पर मेरा तो 31 मिनट बाकी है भी, 31 मिनट बार paper बंद हो गया लेकिन इस scratch pad में जो मैंने लिखा था, वो तो लिखा रहे गया एक्जामनरी scratch pad आपका खोला, scratch pad में उसको दिखा, आपने बहुत तत्थे लिखा है marks will be given, pass और अगर घर वाला scratch pad में लिखी है, वहाँ से कैसे दिखेगा, वो तो वहीं रह गया इसलिए when you will write anything, use scratch pad of the computer don't use scratch pad जो वो लोग देंगे, आप ही सोच रहे न because ऐसा तो हो सकते हैं न कि time खतम हो गया, paper बंद हो गया लेकिन scratch pad में जो मैंने लिखा, उसके basis पे marks award दिया जाएगा ऐसे वो लोग लिख रहा है, वो लेगा, आप कैसे बोले, वो तो लिखा है, हम भी बोल रहे है they have written, कि we will not value your scratch pad writing but I know, in scratch pad, if you are writing proper thing, marks will be awarded तो समझ लेना कौन सा scratch pad यूज करना है, यह आपके ओपर है, ठीक है हम लोग वो वाला scratch pad जो वो लोग फिजिकल ही देगा, वो ऐसी कोई working करना है, जो की कोई मतलब नहीं है, वो कर सकते है लेकिन कुछ भी मेर को मन में आ रहा है, लिखना है, अमको वहीं लिखना है it is advisable, ठीक है देजिये, मत देजिये, वो हाँ से देख रहा तो नहीं है, अब examiner को समझ में आ जाए, कौन सा question का answer लिख रहे है आपको फिर भी देना है, देजिये, कोई फरक नहीं पड़ते है, ठीक है, लेकिन scratch pad वो लोग जो दे रहा है, वो यूज करेंगे, computer वाला, ठीक है फिर है, बोल रहा है questions with additional information, यह ऐसा strategic नहीं भरवर की रहेगा, वो जो साथ category वाला question उससे जादा यह सब रहेगा, बगो अधर question में पांदस line, तक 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 तक, फिर चालो उसके उपर, और operational में सबसे कम, management में थोड़ा थोड़ा, strategic level is the highest level OVC, objective type question, highest level of difficulty, in strategic level, तो not that, if you have not cleared one paper, you will go in first January, happy new year fail के साथ होएगा, इस्टे वो advise नहीं है, पहले be confident, be sure कि हम यह पाप, because पैसा भी तो लेगा न, 12-13 जरी पिल अफरीका थोड़ी नहीं है, हम कोई दी देना फायदा नहीं है, जरूरत नहीं है, जब आपको लगे, मन में विश्वास आए कि हम पास होएगे तब एक्जाम देना है, बेब काम का जवरदस्ती बुक करके कि हम फेल हो गया, दोस्त पास हो गया, और हम क्या करें, आज ही हम को फाड़ना है, नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है, थोड़ा दीरच के साथ, 37 एक्जाम देना है, तो यह है कि exhibit है, इस question के ऊपर, यह जो answer आपको लिखना है, उसके लिए कुछ write-up अलग है, इस exhibit को click करेंगे, यह सब नहीं लिखा रहेगा, एक आ गया, एक window खुल गया है, जिसमें information है, जिसके basis पे question का answer देना है, तो इस window में जो भी लिखा है हमें पढ़ना है, पढ़ने के बाद window को बंद कर देंगे, window फिजिकल ही सम करते हैं, तो पेपर को बार बार देखते रहते हैं न, अब बार बार कैसे देखेंगे, कैसे, अब तो यह ही है जो देखने के लिए है, तो इसके थूँ आपको जाना है, तो इसको sort कर लिजी, if you want that, this would remain open every time, make it sort, arrange it in somewhere in your window, so that every time you can see that, if you require, यह सब habit डवलप क करना हो गए सम, फिर है, एक्जेबिट के बेसे इस पर हो गया, लास्ट में यह टाइमिंग के लिए आ रहा है कि भाई, टाइम रिमेनिंग, लेकिन यह टुटोरियल एक्श्वली, साट मिनट कही है, तो तुटोरियल बोल रहा है कि यहां तो 58 दिखा रहा है, वहां दिखा जब तक आप यहां पहुचोगे, जब आपका एक्जाम में पाँच मिनट बचेगा ना, पाँच मिनट तो एक वार्निंग वाला विंडो खूल जाएगा, बोलेगा केवल पाँच मिनट बाकी है, एक्जाम में भी बोलता है कि नहीं बोलोगा, ओनली फाइव मिनिट्स ले जब आपका साथ मिनट बीच चुका होगा, अब आपको क्या बोलेगा, बोलेगा, ओकी कर दीजी हो गया आपका, टाटा भाई भाई हो रहे है, कि आपका समय खतम होगे, आप कुछ कर नहीं सकते हैं, आप कितना दिर बैटेंगे, टाइम तो हम बंद हो गया पेपर, तो व रहे हैं, नेक्स्ट, माल नेजे कोई question का answer हम लोग दे रहे थे, confusion में थे, दो में से ये हो सकता है, थोड़ा पता, थोड़ा नहीं पता, तो हमने answer तो दे लिया, answer देने के बाद यहाँ top में एक flag, flag दबा दिया, top में flag दबाने से क्या होगा, last में आएगा कि ये वाला question को आपने flag किया था, कि आप फिर से देखोगे, देखना चाहते हो, flag दबाने से क्या होगा, कि when you will submit your solution, at that time it will ask, कि you want to review this question, क्या आपको इसको review करना है, नहीं करना है, मत दबाई, ये कौन मना करना है, नहीं करना है, ठीक है, आगे, फिर, काहां submit होगा, हम बोल रहे हैं कि जब तुमारा 60 minute, 90 minute होगा, तब submit होगा, लेकि 90 नहीं होगा, तुम 80 minute में पूरा paper कर चुके हो, 10 minute बाकी है, तो 80 minute में तुम कोई-कोई question हो सकता है, ऐसा कियोगी जो तुमको वापिस देखना था, हम लोगो सारा question देखने में तकलीफ होगा, कि अबल वही देखना है, जिसमें गरबर का chance है, तो फ्लैग दबा के रखेंगे तो अभी आएगा देखना फ्लैग वाला, कि यह सा फ्लैग वाला question है, हम तो खतम थोड़ी ना हुआ, हम तो बता रहा था कि 60-90 minutes होने से वो दिखाएगा, कि खतम हो गया, बाहर आ जाईए, यह ध्यान देजिएगा, आगे चलना हो रोखें एक बार, खतम हुआ नहीं अभी आ रहा है, जैसे ही आप answer माने end exam करने जाए यह तो ऐसी window खुल गया है, जो बता रहा है कि जो question आपने नहीं किया, वो सब incomplete दिखा रहा है, मालनी जो incomplete है, उसको complete करना है मेरको, समय मेरे पास है, incomplete वाला को हम click करने, वो question खुल गया है, I am straight away into that question which is incomplete, हमारा यह answer हो गया, review screen, यह review screen चल रहा है, review screen फिर आ गया है, अगर मै यह ने किसी को flag किया होता है, वो यहाँ yellow दिखाता, कि वो वाला मेरा confusion था, तो हम उसको click करेंगे, वहाँ पहुच जाएंगे, यानि कि आपको यहाँ आने के बाद आप अपना review कर सकते है, review all, आपको सारा question review करना है, review incomplete, के वाल incomplete वाला को review करना है, review flag, जो जो flag वाला उसको review करना है, कौन सा वाला review करना है, यह आपके उपर है, ठीक है, आपको submit करने के पहले review करने बोलेगा, आपको करना है नहीं करना है, आपके उपर है, you will be allowed to review your answers, अगर नहीं भी रखेंगे, तो फिर number याद रखना होगा कि यह वाला में है, तो flag कर देंगे, अच्छ रहेगा करना, माल लेजी आपका exam खतम होगे और flag वाला flag ही रह गया, क्या हुआ रहे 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 गया, कोई problem दोड़ी नहीं है, exam खतम होगे 90 minutes, हमारा flag वाला कम बेकी नहीं पाया, review आया ही नहीं हमारा, review कब आएगा, जब आप पहले यहां तक पहुंच गया है, आपका 90 minutes खतम होग पहुंच नहीं बाकियों, review कहां से आएगा, उसके पहले finish, लीजिए सर, question 14 में चले गए, कहां था, 14 में तो यह question नहीं था, 1 second, माल लेजे हमको one वाला question को change करना, one वाला में भी question नहीं था, incomplete नहीं को change करना है, हम 10 में आ जा रहे हैं, अरे नहीं दिखा है, यह 9 number वाला question में आ गया हम, इसमें तुमको answer change करना है, कर लो change आ कि क्या है, review में सब कुछ दिखा रहे हैं, अब हो गया, हाँ, वो case study वाला तुम बोल रहे हैं, जो तुम कर आ अगर पर आ रहे हैं, वो भी है, अभी multiple twice में कुछ ऐसा नहीं है, तुम जिस समय जिस question में जाना चाहते हैं, जाओ, सारा review वगर हो गया, I am satisfied, I want to do end exam, end exam, end exam, end exam, end exam मैंने click किया, पहला बार यह बोल रहे हैं, you have chosen to end the exam, but have three incomplete questions, if you click yes, you will not be able to return to this review and your exam will end, बोल रहे, click करोगे तो वो three incomplete रह जाएगा, exam खतम हो जाएगा, हम बोल रहे हैं, हम को yes करने हैं, हम को नहीं complete करने हैं, फिर, बोल जाने नहीं देंगे आपको, फिर से बोल रहे हैं, please confirm, that you want to end the review, if you click yes, you will not be able to return to this review, फिर से याद दिला रहे हैं, बोल भूल के click हो गया होगा, तो भाई फिर से सुन ले, अब ऐसे आप click करते ही जाएंगे, तो कितना बर बोलेगा बिचारा, ये थोड़े नहीं बोलेगा, आंसर देने हैं नहीं देंगे तुमको, ये तो नहीं बोलेगा न, वो तो दो बर तिन बर याद ही दिला सकते हैं, तो प्रोग्राम के अंदर है, वो याद दिलाएगा ब दो बर वीचरा पहले बोला भी तीसरा बर फिर बोल रहें कि तीसरा बर यहां पर विंडू रहेंगा जिसमें पीछे जा सकते हैं, बोला नहीं हम को तो पीछे जाना न ही नहीं है, जाओ आगे, खत्म, अब हो गया, फिनिस, अब नहीं मिलेगा, और जैसे ही एंड दबाए कि अध्मिर कार मने एक्जाम में क्या हो उसका रिजल्ट आ जाएगा अध्मिर कार मने क्या हो एक्जाम समझा जब सुरू में तुमारा 15 मिने टुटूरियल चलेगा उसमें एक जगा लिखने बोलेगा कि तुमारा मनें कॉंटेक्ट आइडी के और नाम के तो पूरा पेपर में ऊपर लिखे हुए आएगा और कॉंटेक्ट आइडी इस वो अल्रेडी सेव रहेगा है सेवडी रहता है अच्छा ही है चलो भाई सेवडी रहता है हम लोग अबजेक्टिव टेस्ट को रिव्यू किये अब हम लोग आ रहें के स्टेडी कोश्चन सब के लिए के स्टेडी है के स्टेडी कोश्चन स्टाट कर रहें के स्टेडी के अंदर बोल रहें तीन घंटा के ट्रीन एक्जाइम होगा three hours, साल में चार बार, four times, सबीका, operational में में integrated है, management made integrated है, और strategic लेवल में बीटी इंतीग्रेट है, सबका नाम है, case study exam, integrated पहले बोलोग और आदूस कर रहा है, था, now they are using the word case study exam, they are not using the word integrated, the institute is using the word case study exam at all the levels, सब में तो है न वो case study exam तीन घंटा का होगा साल में चार बार होगा February, March मोटा मोटी February and March beginning March में तक चलेगा May, April and May और August, September और October, November ठीक है अब ये जो case study exam होगा ये हर एक group का exam का case study साथ दिन होगा मतलब मान लो operational level का case study 25 फरवरी से exam, माल लो मेरे को exact date याद नहीं है तो 25 फरवरी से 7 दिन 2 मार्स तक या 28 दिन होता है तो 3-4 मार्स तक वो चलेगा, आप वो 7 दिनों में से कोई भी दिन दे सकते है You can choose your any day Any one day on which you want to give तीक है ये जो case study बले exam होगा इसका पहले से exam बूपिंग करना होगा मोटा मोटी 21-25 देस पहले मतलब अगर हम February ये मार्च वाला case study exam देना चाहता है तो उसका window 21 दिन पहले बंद हो जाएगा Because उसके लिए क्या है कि जितने जन लोग exam देना चाहते हैं जितने जन वो लोग जो Pearson centers में जाके exam देना चाहते हैं वहाँ पर availability का भी तो arrangement करना होगा न तो for that reason they want that you have to book your exam in particular time वो institute का website पे सबका last date लिखा हो है कि February March के लिए last date कब है माई वाला के लिए last date कब है August वाला के लिए कब है November वाला के लिए कब है 2015 तक का 2016 का इस्टोरी अभी नहीं दिया हो है तो आपको अपना case study exam उस last date तक book करना होगा ठीक है objective type question के लिए कोई last date नहीं है वो तो हर समय है लेकिन इसके लिए last date को prevail करना उसके बाद exam नहीं दे पाएंगे उस तरम में February because one group exam case study 7 days na for each level 7, 7, 7, 21 days but if they start say 25th February तो 21 days तो 15-20 मार्स को खतम होगा न तो अलग-अलग की study का 7-7 दिन exam चले 7 दिन में किसी एक दिन एक group का 7 दिन operational level चलेगा उसमें से कोई एक दिन 7 दिन management level चलेगा कोई एक दिन 7 दिन strategic level चलेगा कोई एक दिन that way बड़ उसका booking तीनों का एक particular rate को खतम हो जाएगा तो आपको अगर वो exam देना है आपको उस देट तक booking करना होगा you have to तो यहाँ यह सब लिख रहे है कि तीन घंटा का exam होगा साल में चार बार होगा particular type के लिए window खुला रहेगा कि आपको exam का book करने आप book करने के बद exam जिस दिन आप book किये उस दिन आपको exam देने मिलेगा ठीक है आगे चले आगे फिर वोई बता रहे है timing है यह सब नविगेशन है जो उधर बताया था अब सबसे में इंपोर्टेंट बात कि स्टेडी exam में कोई practical question नहीं आएगा ना operational ना management ना strategic के स्टेडी exam में कंपनी का पी एल कंपनी का बैलन सीट कंपनी का कैस फ्लो कंपनी का दूसरे से comparison ratio अगडम अगडम सब क्या बरेगा इसलिए आपको कोई excel सीट कोई भी तरह का और document नहीं चाहिए except writing pad it's pure theory exam पूरा कोई भी case study exam में कोई practical नहीं आएगा कोई भी level में हर एक level में it's only pure theoretical exam indirectly it will be used because अगर आपको theory लिखना है कोई चीज की बारे में आपका suggestion टूछ रहे तो with the help of numericals you will subsidize your theory आप उसके basis पर समझाएंगे लेकिन कोई numerical calculation नहीं करना है no calculation हाँ ये जरूर है मान ने कोई ratio दिया हुआ है ratio का analysis करना है हम दो ratio को multiply करके कुछ निकालना चाह रहा है वगर ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो वो हम कहां जाएंगे scratch pad महाँ पर हम अपना working करेंगे और यहाँ पर फिर उनको लिखेंगे लेकिन तीनों level में जो case study exam है कोई practical working नहीं करना है सब level में it's pure theory based exam ठीक है तीनों level पर कोई भी level पर कोई practical नहीं है तो इसलिए बुला ऐसा है जो भी question होगा अच्छा आगे आता है जो भी question होगा उसमें यह window खुला रहेगा आप इसके अंदर type करिए basic जो window का features होता है वो यहाँ है cut, paste, copy, undo, redo, bold, italics, underline उसके अलाबा और कुछ नहीं कर सकते बस इतना ही features है यह से features है आपको इसके अंदर जो लिखना है वो लिखना है ठीक है जो मैं अभी दिखाया window में घर पी करना चाहिए कि कुछ लिखके underline बगर करने का practice कर लेना चाहिए आदमी को कि भाई मेरे को underline करना है तो कैसे करना है कुछ है नहीं वो साव अमनों को आता है बट फिर भी at least we should try one or two times better है था बुल रहे है email response question actually दो तरह का question होगा या तो है कि company के पास कोई दूसरा client से कहीं से email आया है या आपका board of directors आपको mail किया है तो आपको board of director को reply करना है through mail तो आपको किसको reply करना है ये सब यहाँ छपाऊवा रहेगा आपको सीधा यहाँ लिखना है this is called communication because if you are going in a job and you cannot communicate with the head of the department at the time of interview cannot communicate in any language if you cannot communicate with the person how you will be offered the job क्या जॉब मिलेगा आपको इस्टे communication skill develop कर रहे soft skill develop कर रहे बोलने का तरीका develop कर रहे because high level पे calculation करना अपना काम नहीं होता है actually calculation तो अपने subordinates करते हैं अपने तो calculation के basis पे report थेयार करते है तो वो reporting वाला चीज question में आ रहे है ठीक है फिर अब यहाँ पर कहे जैसे हर exam के लिए जो भी case study exam होगा student को round about 21 days पहले pre-scene material दिल मिल जाएगा तो तुम लोग को मिलता था उन लोग को तो नहीं मालब है न जो exam case study का होगा माल लो February में exam हम book कियें तो मेरे को February exam जिस दिन जाएगा